नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। नई शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट से मिली मंजूरी। पढ़ाई, परीक्षा और रिपोर्ट कार्ड सहित होंगे कई बड़े बदलाव। मानव संसाधन विकास मंत्रालय अब होगा शिक्षा मंत्रालय। भारतीय सरजमी पर पहुंचा दुनिया का सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमान राफेल। राफेल की अभेद्य सुरक्षा से भारतीय वायुसेना होगी और भी मजबूत। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। कल शाम केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि नई शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दे दी गई। श्री जावड़ेकर ने बताया कि साल 1986 के बाद आज 34 साल से शिक्षा नीति में कोई बड़ा बदलाव नहीं किया गया था। इस लिहाज से यह शिक्षा नीति काफ़ी महत्वपूर्ण है। शिक्षा नीति में बदलाव के साथ ही मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। इस शिक्षा नीति में स्कूली शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा तक तमाम महत्वपूर्ण बदलाव किए गए। आपको बता दें कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के पूर्व अध्यक्ष कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति ने साल 2019 में मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को नई शिक्षा नीति संबंधी मसौदा सौंपा था। इस मसौदे पर लोगों की राय जानने के लिए इसे सार्वजनिक किया गया और तकरीबन दो लाख सुझाव भी प्राप्त हुए। नई शिक्षा नीति का मसौदा भारतीय जनता पार्टी के 2014 लोकसभा के चुनावी घोषणा पत्र में भी था और इस एजेंडे पर बीजेपी कायम रही। वर्तमान शिक्षा नीति 1986 में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी के काल में हुआ था, जिसे उन्नीस सौ बानवे में संशोधित किया गया। नई शिक्षा नीति के तहत शिक्षा पर सकल घरेलू उत्पाद का छह फीसदी खर्च किया जाएगा, जो अब तक चार दशमलव चार तीन फीसदी हुआ करता था। प्रारंभिक शिक्षा के तहत पांचवीं तक की पढ़ाई मातृभाषा में होगी, मतलब अब अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई की अनिवार्यता समाप्त कर दी गई, लेकिन अंग्रेजी को एक विषय के रूप में पढ़ना होगा। छठवीं कक्षा के बाद से ही वोकेशनल एजुकेशन की शुरुआत होगी। इसके लिए इच्छुक छात्रों को छठवीं कक्षा के बाद से ही इंटर्नशिप कराई जाएगी। बोर्ड परीक्षाओं को रटने पर नहीं बल्कि ज्ञान पर केंद्रित किया जाएगा। लॉ और मेडिकल एजुकेशन को छोड़कर सभी उच्च शिक्षा के लिए एकल निकाय के रूप में भारत उच्च शिक्षा आयोग का गठन किया जाएगा।
म्यूजिक और आर्ट्स को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। नई शिक्षा नीति के तहत यह महत्वपूर्ण है कि अब मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू होगा। मतलब अगर कोई विद्यार्थी छह सेमेस्टर बीटेक की पढ़ाई करने के बाद किसी कारण से आगे की पढ़ाई नहीं कर पाता है तो उसे रिवॉर्ड दिया जाएगा। जैसे एक साल के बाद पढ़ाई छोड़ने पर सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन या चार साल के बाद डिग्री दी जाएगी। इसका प्रयोग आगे की पढ़ाई के लिए किया जा सकेगा। इसका एक फ़ायदा यह भी होगा कि इससे देश में ड्रॉप आउट रेशियो कम होगा। अगर कोई छात्र किसी कोर्स को बीच में छोड़कर किसी दूसरे कोर्स में प्रवेश लेना चाहे तो वह एक निश्चित समय के बाद पहले वाले कोर्स को छोड़कर कोई भी दूसरा कोर्स ज्वाइन कर सकता है और इसे पूरा करने के बाद फिर से पहले वाले कोर्स को जारी रख सकता है। नई शिक्षा नीति में एमफिल कोर्सेज को खत्म किया जाएगा। विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा होगी। सभी सरकारी और निजी उच्च शिक्षण संस्थानों के लिए एक तरह के मानदंड होंगे। देश में शोध और अनुसंधान कार्यों को बढ़ावा देने के लिए अमेरिका के नेशनल साइंस फाउंडेशन यानी एनएसएफ की तर्ज पर नेशनल रिसर्च फाउंडेशन यानी एनआरएफ की स्थापना की जाएगी, जिससे विश्वविद्यालयों के माध्यम से शोध की संस्कृति को बढ़ावा मिलेगा। यह संस्था स्वतंत्र रूप से सरकार द्वारा एक बोर्ड ऑफ गवर्नर्स द्वारा शासित होगा और बड़े प्रोजेक्टों की फाइनेंसिंग करेगा। 29 जुलाई 2020 को भारतीय सेना और भारतीयों का इंतजार खत्म हुआ। बुधवार को भारतीय सेना को दुनिया के सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमान राफेल की अभेद्य सुरक्षा मिल गई। सुखोई विमानों की निगहबानी में पांचों राफेल अंबाला एयरबेस पर सुरक्षित लैंड किए। लैंडिंग के बाद वाटर सैल्यूट के जरिए स्वागत किया गया। अगवानी के लिए वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria भी मौजूद रहे। इस मौके पर श्री भदौरिया पांचों पायलटों से हाथ मिलाकर उनका हालचाल जाना। राफेल पायलटों की टीम में दक्षिण कश्मीर के एयर कमांडर हिलाल अहमद, उत्तर प्रदेश के बलिया से कमांडर मनीष सिंह, राजस्थान के जालौर से विंग कमांडर अभिषेक त्रिपाठी शामिल थे। आपको बता दें कि फ्रांस से 7000 किलोमीटर की इस यात्रा में राफेल यूएई के अल दफरा बेस पर ठहराव और रिफ्यूलिंग के बाद 29 जुलाई को अपराह्न तीन बजे अंबाला एयरबेस पर पहुंच गया। आपको बता दें कि लड़ाकू विमान सुपरसोनिक गति से उड़ान भरते हैं, लेकिन उनमें ईंधन कम होता है और वे ज़्यादा दूरी तय नहीं कर पाते। राफेल 2000 किलोमीटर तक लगातार उड़ान भरने में सक्षम है। गौरतलब है साल 2016 में फ्रांस के साथ 36 राफेल के लिए सौदा हुआ था और तब से लेकर शायद आज भी राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप समाप्त नहीं हुआ। अगले साल तक सभी 36 राफेल भारत के पास होंगे तो देश की सुरक्षा बेशक बढ़ जाएगी। इसकी खूबियों की बात करें तो यह दो इंजन वाला लड़ाकू विमान है, जिसे हर तरह के मिशन में भेजा जा सकता है। इसकी स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो एक मिनट में साठ हजार फुट की ऊंचाई तक जा सकता है। राफेल की मारक क्षमता सैंतीस सौ किलोमीटर तक है। यह परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। आपको बता दें कि राफेल फाइटर जेट को माली, अफगानिस्तान, इराक और लीबिया में इस्तेमाल किया जा चुका है। और अब अंत में चलते चलते कुछ छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। भारतीय लेखिका अवनी दोषी सहित तेरह लेखकों को 2020 के बुकर पुरस्कार की सूची में शामिल किया गया। इस सूची में दो बार की विजेता हिलेरी मेंटल का भी नाम है। चयन मंडल द्वारा लेखकों की सूची तैयार करने के लिए अक्टूबर 2019 के बाद की प्रकाशित एक सौ बासठ उपन्यासों का आकलन किया गया, जो ब्रिटेन और आयरलैंड में प्रकाशित किए गए। इस पुरस्कार के विजेता की घोषणा इस वर्ष नवंबर के माह में किया जाएगा। आपको बताते चलें कि अवनी दोषी अमेरिका में जन्मी हैं और हाल में दुबई में रह रही हैं। इस सूची में उनके उपन्यास बर्न्ट शुगर को शामिल किया गया है। यह उपन्यास एक मां और बेटी के जटिल रिश्ते पर आधारित है, जिसको दोषी ने बड़े ही ईमानदारी और वास्तविकता के साथ मार्मिक तरीके से अभिव्यक्त किया है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने विश्व बाघ दिवस की पूर्व संध्या पर देश में बाघों की अनुमानित संख्या पर अखिल भारतीय बाघ आकलन रिपोर्ट 2018 जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार देश में बाघों की संख्या उनतीस सौ सड़सठ बताया गया। साल 2014 की तुलना में बाघों की संख्या में 714 बाघों की वृद्धि दर्ज की गई। वहीं राज्यों की बात करें तो मध्य प्रदेश में कुल बाघों की संख्या 526 है और इस मामले में वह प्रथम स्थान पर है। वहीं 524 और 442 बाघों के साथ कर्नाटक और उत्तराखंड दूसरे और तीसरे स्थान पर काबिज हैं। गोवा में बाघों की संख्या तीन बताई गई। इस रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड के जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व में सबसे अधिक 231 बाघ हैं, जबकि कर्नाटक के नागरहोल और बंदीपारा रिजर्व में बाघों की संख्या क्रमशः 127 और 126 है। मानव तस्करी के विरुद्ध जागरूकता और पीड़ित व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा के लिए 30 जुलाई को मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसे संयुक्त राष्ट्र द्वारा 30 जुलाई को मनाने का निर्णय साल 2013 में लिया गया। इस वर्ष United Nation Office on Drugs and Crime यानी यूएनओडीसी द्वारा मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस की theme committed to the cause working on the front line to end human trafficking रखा गया। मानव तस्करी में लगभग 33 प्रतिशत पीड़ित बच्चे होते हैं। आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार लगभग 21 मिलियन लोग आज भी बंधुआ मजदूरी के शिकार हैं।
जिसमें श्रम और यौन शोषण के लिए तस्करी किए गए लोग भी शामिल हैं, जिसमें देखा जाए तो सबसे ज़्यादा बच्चों के बाद पीड़ित महिलाएं हैं। शिकागो विश्वविद्यालय के ऊर्जा नीति संस्थान द्वारा विकसित एयर क्वालिटी लाइफ इंडेक्स ने बताया है कि वर्तमान में प्रदूषण मानव जीवन के लिए सबसे बड़ा खतरा है। विशेष रूप से यह खतरा भारत में सर्वाधिक है, जिसका प्रमुख कारण यह है कि भारत की लगभग 25 फीसदी आबादी प्रदूषण के माहौल में जीवन यापन कर रही है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले दो दशक में भारत पार्टिकुलेट प्रदूषण में बयालीस फीसदी की वृद्धि हुई है, जिससे एक भारतीय की उम्र पाँच साल तक कम हो गई है। इसी को देखते हुए साल 2019 में भारत में राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम की शुरुआत किया गया। अगर भारत में 25 प्रतिशत तक प्रदूषण कम कर दिया जाए तो इससे भारतीयों के राष्ट्रीय जीवन प्रत्याशा में तकरीबन एक दशमलव छह वर्ष की वृद्धि हो जाएगी। सरकार ने फेस शील्ड और कुछ तरह के सर्जिकल मास्क के साथ मेडिकल चश्मे के निर्यात के मानदंडों में कंपनियों को ढील दी है, जो मुख्य रूप से विश्व भर में कोविड 19 महामारी के फैलने से मांग में है। सरकार प्रति महीने 50 लाख इकाइयों के निर्यात कोटा के साथ व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण यानी पीपीई किट के शिपमेंट की अनुमति दे दी है। इस निर्यात संबंधी फैसले से मेक इन इंडिया को बढ़ावा मिलेगा और साथ ही औद्योगिक विकास भी होगा। इससे पहले सरकार ने इन सारे मेडिकल उपकरणों के निर्यात पर कोविड 19 की वजह से प्रतिबंध लगा दिया था, जिससे कि भारत में इन वस्तुओं की कमी ना पड़े। भारत में इससे पहले अधिकतर पीपीई किट आयात किए जाते थे। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।